सौरभ, मैं समझना चाहूँगी, जहाँ INDIA गठबंधन में यहाँ तकरार दिख रही है तो NDA गठबंधन ने भी तो सीट शेयरिंग को लेकर कुछ तस्वीर साफ की नहीं है ना, तो सवाल तो उनके यहाँ भी बरकरार है। ठीक है, बयानबाजियां कम जरूर हो रही हैं, लेकिन चुनौती दोनों ही गठबंधनों के सामने है।
अब बात वो है ना पूजा जी, अब जहां से धुआं नहीं निकल रहा है तो आप क्यों मान रही हैं कि वहां आग लगी हुई है? भाई जहां से धुआं निकल रहा है आग तो वहां लगी हुई है, पहले तो हम उस पर बात कर लें। वहां तो सब कुछ ठीक ठाक है ना, वहां तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा गड़बड़। जब दिखेगा तो उस पर भी चर्चा हो जाएगी NDA में। आप स्वयं कह रही हैं कोई बयानबाजी नहीं कर रहा। देखिए, जब ये गठबंधन इन्होंने बनाया था विपक्ष ने, ये सबसे बहुत बढ़िया कदम उठाया गया था इनका कि सारी पार्टियों को पता था कि एक मजबूत शख्सियत से हमें लड़ना है, उसका नाम है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी जैसी मजबूत शख्सियत से लड़ने के लिए अगर आपने विपक्ष इकट्ठा हुए आप लोग, तो एक अच्छा कदम था। लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी शुरू से कह रही थी कि भैया ये गठबंधन नहीं चलेगा, नहीं बनेगा, इनके अंदर अहंकार का जो है वो, देखिए जब बात हो रही है ना, अभी रितु चौधरी जी कह रही हैं कि ममता बनर्जी जो है वो BJP वाले ऐसे अफवाह फैला रहे हैं, जबकि सार्वजनिक रूप से वो बयान दे चुकी है ममता दीदी कि हम भैया गठबंधन से अलग लड़ेंगे। तो क्या आप BJP के किसी एजेंडे में फंस रही हैं रितु जी? दूसरी बात देखिए कि जो congress है, आप उत्तर प्रदेश की बात कर लीजिए, आप बंगाल की बात कर लीजिए, एक सौ बाईस सीटें हैं टोटल मिलाकर के, उसमें मात्र तीन सीटों पर congress है। अब जिसके पास सुई भर का जनाधार नहीं है उसको पूरा मकान चाहिए, तो आप मकान की बात करेंगे क्योंकि ममता बनर्जी जानती हैं कि congress का जनाधार पिछले विधानसभा चुनाव में देखने को उनको मिल गया, तो हम अपनी जो मजबूत पार्टी है बंगाल के अंदर, अखिलेश यादव जानते हैं समाजवादी पार्टी जो मजबूत है उत्तर प्रदेश के अंदर, rjd स्वयं जानती है जो मजबूत है उसके अंदर, वो congress को उतनी सीटें देने के लिए तैयार कभी नहीं होंगे। तो जब ये गठबंधन बना था तो शुरू से ही congress पार्टी को यह समझना चाहिए था कि हमको अपने अहंकार को यहां पर समाप्त कर देना चाहिए और क्षेत्रीय दलों को ससम्मान, उनको वरीयता देनी चाहिए कि ठीक है आप जितनी सीटें बोल रहे हैं हम उतनी सीटों पर लड़ लड़ लेंगे। लेकिन congress भाई वो भी तो राष्ट्रीय पार्टी है, अब उसके कई नेताओं के जो राहुल गांधी कह रहे हैं हम बात कर लेंगे, तो आप ये बताइए बंगाल में जो अधीर रंजन चौधरी है उनका छत्तीस का आंकड़ा है ममता दीदी से, आप वहां पर या तो अपना प्रदेश अध्यक्ष कोई नया लाइए जिसका उसे गठबंधन में सामंजस्य बैठा पाए। वहीं पर अजय राय जी को समाजवादी पार्टी वाले उत्तर प्रदेश में गली का गुंडा बताते हैं। तो आपके जो क्षेत्रीय अध्यक्ष हैं, जो वहां के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष हैं, बंगाल के हैं, उनसे वो छत्तीस का आंकड़ा है पार्टी के अंदर, लेकिन आप चाहते हैं राहुल गांधी की मेरे बोलने पे सब कुछ ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ये अपरिपक्वता दिखाती है राहुल गांधी की कि आप अभी तक क्षेत्रीय दलों के नेताओं से बात नहीं कर पा रहे हैं और अपने स्वयं के नीचे जो क्षेत्रीय नेता हैं, अध्यक्ष हैं पार्टियों के, उनसे भी समन्वय आपका नहीं बैठ पा रहा है। अब जिस प्रकार से देखिए jdu है, अब अभी तक उसका स्टैंड क्लियर नहीं है, nitish kumar रोज एक कुछ ना कुछ एक नया स्टैंड ले ले रहे हैं। तो congress अभी इस असमंजस में फंसी हुई है कि क्या ये गठबंधन में nitish kumar रहेंगे, ममता बनर्जी तो अलग हो चुकी, और मैं मानता हूं
नहीं, अभी आप क्यों मान रहे हैं? कल कह रहे हैं ना, जयराम रमेश ने कहा कि स्पीड ब्रेकर है, पार हो जाएगा।
तो ममता बनर्जी ने जो सार्वजनिक रूप से बयान दिया दीदी ने, वो क्या बोला?
भाई वो अपनी सीटें क्यों देंगे जीती हुई बंगाल की? बंगाल ममता बनर्जी के पास है और आपने गठबंधन में किसको रखा है?
नहीं तो शुभांकर ने भी क्लियर किया ना, हम गठबंधन में तो हैं।
सीपीआई। अभी आप सीपीआई और सीपीएम भी रखेंगे और वो तो छत्तीस का आंकड़ा आपको, वो तो आपको गाली दे रहे हैं। ममता दीदी तो कभी उनके साथ नहीं जाएँगे, वो तो कहती हैं आतंकवादियों की पार्टी है। आप सिर्फ आप देखिए, सांप और नेवले एक जगह नहीं रह सकते। आप लोगों में छत्तीस का आंकड़ा है और ठीक है, अगर ममता दीदी अपने चुनाव लड़ना चाहती है बंगाल में, उनका निर्णय, मैं तो स्वागत करता हूं इस चीज का, क्योंकि वहां पर उनका जनाधार है। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में अकेले लड़ते हैं, मैं स्वागत करूंगा। कम से कम बाद में आपका गठबंधन बन जाएगा अगर ये लोग अच्छी सीटों से जीत के आएंगे।
हाँ, तो पोस्ट पोस्ट अलायंस का एक रखा है, एक ऑप्शन दिया है यहाँ।
लेकिन congress की चालाकी में ये तो, ये तो जिंदगी भर इनका चलता रहेगा। क्यों? क्योंकि ये जुगाड़ का जो जनमत बनाने का प्रयास होगा ना, जुगाड़ के जनमत के लिए चुनाव के बाद भी प्रयास करेंगे, लेकिन अभी जो प्रयास हो रहा है उसमें पूरी तरह से विफल है। और जिस प्रकार से जो है ये rjd है, rjd का अभी तक देखिए nitish kumar जो है वो स्थिर थे, इनके साथ थे अच्छे भले। आपने लल्लन जी के साथ क्या साजिश कर दी, नीतीश जी की कुर्सी खींच रहे थे, अब वो भनभनाए हुए हैं भैया। अभी आपको कोई भी न्यूज एक दो दिन में सुनने को मिल सकती है कि nitish kumar जी के साथ ये हो गया। तो nitish kumar जी भी सतर्क हो गए हैं, rjd के साथ जो है जो उनका तालमेल बना हुआ था वो लगभग लगभग उससे अलग है।
ठीक है,
और congress पार्टी को जो है रितु जी को इतना समझना चाहिए कि आप अगर राहुल गांधी जी के अंतर्गत चुनाव लड़ना चाह रहे हैं, उनकी लीडरशिप में लड़ना चाह रहे हैं, तो राहुल गांधी जी को एक अच्छा सलाहकार तुरंत से उपलब्ध कराइए।
ठीक है, हम्म,
अगर वह मंदिर 22 को मंदिर नहीं गए तो वहां पर आ, मणिपुर में मंदिर जाने के लिए क्यों चिल्ला रहे थे आसाम में, वहां पर धरने पे तो इससे अच्छा 22 को आ जाते।
रिस्पॉन्ड कीजिए रितु।
तो जनता ये कह रही है जो 22 में नहीं आए वो 24 में कैसे आ जाएंगे।
ठीक है, रिस्पॉन्ड कीजिए रितु चौधरी।
पहली बात तो ये जो मंदिर के ठेकेदार जो बन रहे हैं, वो मुझे ये बताएं कि अगर किसी को न्योता मिलेगा मंदिर से तो वो तो जाएगा ही, आप कौन होते हैं उसको रोकने वाले? और राम मंदिर का आपने कोई ठेका थोड़ी ले रखा है कि राम मंदिर के आप, सुप्रीम कोर्ट का आदेश था, सुप्रीम कोर्ट के आदेश अनुसार जो भी सरकार उस समय होती, आज मोदी सरकार है तो उन्होंने किया, congress की होती तो वो करती, कोई और होती तो वो करती। तो इसमें कोई ये अपने ऊपर जो है क्रेडिट लेना, ये तो वो जो मोहल्ले का नेता होता है।
लेकिन लेकिन रितु, रितु यहां मेरा एक सीधा सवाल है, क्या गठबंधन में इस तकरार के लिए क्या congress ही जिम्मेदार मानी जाएगी क्या? क्योंकि हर जगह आप ही कुर्बानी की बात की जा रही है और यह भी तस्वीर सामने आ रही कि कुर्बान congress कर नहीं पा रही, ये कुर्बानी दे नहीं पा रही है।
देखिए, यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि गठबंधन जो है ये किसी एक किसी पार्टी का निजी स्वार्थ के लिए ही गठबंधन नहीं है, ये इस देश के लिए गठबंधन है, लोकतंत्र को बचाने के लिए गठबंधन है, संविधान को बचाने के लिए गठबंधन है। जो नित नए जो किसान रोज मर रहे हैं,
नहीं तो वो बातचीत होगी कब ना? बंगाल में ममता दीदी को आप मना नहीं पाए हैं, अखिलेश यादव rjd के साथ उनके बीच सीटों का समझौता हो जाता है, लेकिन आपके सामने कोई तस्वीर साफ नहीं होती है। कमोबेश वही स्थिति आम आदमी पार्टी के साथ है।
तो आप देखिए, जब धनंजय जी बोलते हैं तब आप उनको लगातार बोलने देती हैं, सौरभ जी बोलते हैं उनको लगातार बोलने देती हैं, मैं बोलती हूँ तो आप बीच में बीच में मुझे स्टॉप कर देती हैं, फिर अपनी बात रहे। मैं आप ही की बात का तो जवाब दे रही हूँ, आप घुमा के कान इधर से पकड़ लीजिए या उधर से पकड़ लीजिए, सवाल तो आपका वही है और मेरा भी जवाब वही रहेगा, तो आप मुझे जवाब तो देने दीजिए।
बोले बोले जल्दी बोले, वक्त बहुत कम है रितु जी, बोले।
देखिए मैंने देखिए मेरे लिए फिर वक्त कम हो गया आपके पास, अब यही तो बात है ना कि आप, आप तो
रितु जी, अब आप इन्हीं इन्हीं बातों आप प्लीज टू द पॉइंट बोलिए।
मैं टू द पॉइंट ही बोल रही हूँ, अगर आप बोलने दे तो। मैंने पहले भी ये बोला कि ये शेरों की बैठक है, ये सियारों का जमावड़ा नहीं है जहां पे रंगा सियार जो बोलेगा बाकी सियार हुआ हुआ करके वही काम करना शुरू कर देंगे।